चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आप सभी का स्वागत है। हम लोगों ने part one, part two, part three, तीन हमारी जो क्लासेस थी उन क्लासेस को हमने कंप्लीट किया है और काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट किया। आज हम लोग जो पार्ट फोर शुरू करने जा रहे हैं, चूँकि त्योहार था, दीपावली का समय था, पाँच सात दिन सभी लोगों को अपने आवश्यक त्योहारों में घर की सफाई से लगाकर तमाम कार्य करना थे, इसलिए हमने ये दो तारीख तक अवकाश घोषित किया था कि भाई दो तारीख तक हम लोग ऑफ रखेंगे। तो फिर कुछ लोगों ने कहा नहीं सर आप पाँच या छः से शुरू करिए, तो हमने फिर सब छोड़कर सात तारीख से जो हमारा पार्ट फोर है वो शुरू हो जाएगा। जिसे ज्वाइन करना है वो पहले कर ले ताकि बाद में आप लोगों को परेशानी ना आए। और पार्ट फोर जब हम लोग स्टार्ट करेंगे तो पार्ट फोर का जो मेन सब्जेक्ट है, जो मेन क्राइटेरिया जा रहा है, वो थोड़ा सा डीप हो जा रहा है दोस्तों। हो सकता है छह या सात महीने का ये क्लास है, इसलिए मैं आप लोगों को क्लियरली इंडिकेशन दे रहा हूं कि आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। हमने ऐप इसीलिए बनाया है कि हमारे ऐप में कंटिन्यू आप लोगों को देखने को मिलेगा, कंटिन्यू ये सारी चीजें रहेगी। आप क्लास ज्वाइन कर पाएंगे तब भी, नहीं कर पाएंगे तब भी आपको वहां पर मिलता रहेगा। मैं पांच चीजें आपको क्लियर करने जा रहा हूं दोस्तों, जो हम लोगों का इस साल जो क्राइटेरिया रहने वाला है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रहेगा दोस्तों वो है हमारा cardiovascular system, respiratory system, special senses, paediatrics and surgery. ये पांच सब्जेक्ट हम लोग लेने वाले हैं और ये जो पांच सब्जेक्ट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए दोस्तों, जो हमारी टेबल प्रैक्टिस को बूस्ट करने वाला है दोस्तों। और इसलिए बूस्ट करने वाला है कि कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम और स्पेशल सेंसेस ये आपकी टेबल प्रैक्टिस में चार चांद लगाता है। जी Bharat Bharat Bhushan sir good evening. ये चार चांद लगाता है, लेकिन सबसे बड़ा सब्जेक्ट ये होता है, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता है, डिसीजेस के बारे में पता है, लेकिन बहुत सारी फिजियोलॉजिकल, एनाटॉमिकल, पैथोलॉजिकल बैकग्राउंड से बहुत सारी चीज हम मिस करते हैं। और ये तीन ऐसे सिस्टम होते हैं जो पीडियाट्रिक और सर्जरी को भी जोड़ते हैं।
अगर आप पीडियाट्रिक और सर्जरी को इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं, जी Manjeet Singh sir good evening, तो यहाँ पर एक बहुत ही डीप में जाने का काम होता है। अगर आपके पास कोई पेशेंट आया, पीडियाट्रिक्स आया और पीडियाट्रिक्स के केस में आया और कहा कि साहब ये एक्यूट एब्डोमेन पेन का केस है, है ना, हम जी डॉक्टर सर जी बलविंदर बादाम सर कनाडा से, thank you sir, most welcome. मैं आप लोगों को ये इसलिए बताना चाह रहा था कि ये जो कंडीशन है, जी विलास सर, सभी दोस्तों को मेरा गुड इवनिंग। मैं क्राइटेरिया अभी किसी का नाम नहीं देखूँगा क्योंकि मुझे आपको थर्टी मिनट में डिमॉन्स्ट्रेट करके खत्म करना है दोस्तों। तो ये इसलिए मैंने जोड़ा कि मेरी लाइफ में मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस रिसीव्ड किए, है ना, जिनको मैंने पटल पे रखा, हमारे पटल पे रखा इलेक्ट्रोहोम्योपैथ, और उन लोगों ने बहुत सारा अप्रिशिएट किया और उन्होंने जब अपने टेबल प्रैक्टिस में उसको इन्वॉल्वमेंट किया तो उनको रिजल्ट दो गुना बढ़ गए, है ना। तो ये चीज मैं आपको भी बताना जा रहा हूं कि यहाँ अभी जो प्रेजेंट कंडीशन में आप लोगों को एक बहुत अच्छी न्यूज और देता हूं दोस्तों। वैसे मुझे लास्ट में बताना चाहिए, पर मैं दो चीज, एक नहीं दो। सबसे पहले हमारे महाराष्ट्र के जितने डॉक्टर हैं उनको बधाई देता हूं। बधाई इसलिए देता हूं कि बीएससी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का एक छोटा सा तीन साल का जो सब्जेक्ट है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने स्वीकार कर लिया है और नंदुरबार इलाके में नंदुरबार के सारे डॉक्टरों को मैं हेड्सअप करता हूं कि सर आप लोग पूरे महाराष्ट्र के डॉक्टर को अप्रिशिएट करता हूं कि आप लोगों ने बहुत अच्छा है प्रेशर दिया गवर्नमेंट पे और सपोर्ट लिया गवर्नमेंट का। उन गवर्नमेंट के सारे अधिकारियों को, जितने हमारे नेतागण हैं, सभी लोगों को बधाई कि आपने इलेक्ट्रोहोम्योपैथ को बीएससी के लेवल पर ज्वाइन कर दिया। हम उसमें भी खुश हैं। एक क्राइटेरिया है कि उस क्राइटेरिया में हम आ जाएंगे कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथी कुछ होता है, है ना। झूला छाप जो शब्द होता है ना वो हट जाएगा। हमने बीएससी किया इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में, है ना। आते समय में एमएससी भी हो सकता है, आते समय में इसका कोई भी हम लोगों का बहुत बड़ा क्लासेस भी हो सकती है, है ना। तो ये सारी चीजें हम लोगों को जब यहाँ समझ में आएगी तब जब आपको ये सब्जेक्ट्स आपको समझ में आएंगे। दूसरी बात, भारतीय गवर्नमेंट भी कुछ ना कुछ कर रही है। मोदी जी का भी मैं आपको बता रहा हूं, जनवरी से मार्च के बीच में आपको बहुत अच्छा निर्णय मिलने वाला है, बहुत अच्छा डिसीजन मिलने वाला है। दुआ करिए सब अपने अपने धर्म में मेटी जी के लेवल पर हमको ब्लेसिंग बहुत जल्दी मिलने वाली है। इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का बहुत कुछ होने वाला है दोस्तों, इसलिए अपने आप को बोल्ड कर लीजिए, तैयार कर लीजिए कि आते समय में लास्ट चिकित्सा पद्धति इलेक्ट्रोहोम्योपैथ हो और फुलफिल इलेक्ट्रोहोम्योपैथ चिकित्सा पद्धति ही आपको एक टॉप लेवल पर लेके जाएगी दोस्तों। तो आज मैं जो बताने जा रहा हूं पांच सब्जेक्ट आपको बताना है दोस्तों। ये पेडियाट्रिक्स जो है इसलिए शामिल किया गया कि जब कार्डियोलॉजी और रेस्पिरेटरी का लिंक देखा जाता है तो बच्चों में और एडल्ट में बहुत डिफरेंस होता है, है ना। एक एक्यूट एब्डोमेन पेन का अगर आपके पास केस आ गया तो आप मॉडर्न साइंस में जाते हैं, देखते हो वो एक एंटीबायोटिक दे रहा है, एक पेन किलर दे रहा है, एक एंटी इन्फ्लामेटरी दे रहा है। आप दे रहे हो क्या? आप क्या दोगे? सबसे पहले क्वेश्चन मार्क आप पे ही लगता है कि यार आप क्या दोगे, है ना। मैं आपको ऐसा बना दूंगा दोस्तों, मैं पिछले तीन साल से ये काम कर रहा हूं, है ना। मैंने बहुत सारे डिसीजेस यहाँ पर देखी है। आप देखते हो कि बच्चा रो रहा है रात में, बार बार कान में उंगली कर रहा है, है ना। आप कैसे ठीक करोगे, है ना? चुटकी बजाते ठीक कर दोगे आप, है ना। और एक्यूट एब्डोमेन का तो पेन का केस ऐसा है, ये एमबीबीएस एमडी डॉक्टर का खुद का बच्चा जो खुद पीडियाट्रिशियन है एमडी में, वो अपने बच्चे का पेट दर्द बंद नहीं कर पाया और हमारी इलेक्ट्रोहोम्योपैथी ने within one and half minute, एक से डेढ़ मिनट में ठीक कर दिया। उनकी वाइफ को मैंने, अब हालांकि वो यहाँ से तेरह चौदह किलोमीटर दूर है, उनकी वाइफ को मैंने एब्डोमन स्प्रे दिया था। अब आप में से जो लोग हमारे क्लास ज्वाइन करें, मैं उनको बोलने की जरूरत नहीं, A two F two S five C five, है ना, वर टू डब्ल्यू वाई, याद है आप लोगों को, है ना। हम तो वर वन वाई का एक एक ड्रॉप ही डाल देते हैं, उससे पेट दर्द ठीक हो जाता है। अब तेरह किलोमीटर दूर है, रात को डेढ़ बजे फोन आया, यार कुछ कर सकता हो तो बता यार, क्या कर सकते हैं, मेरे पास यही है मेडिसिन आपने दी थी, इसमें एक स्प्रे दिया था, मैंने कहा बिल्कुल उसको अम्बिलिकल कार्ड पे भी डाल दो, पूरे एब्डोमेन पे अप्लाई करा दो। दस मिनट बाद फोन आया, अरे यार ये कौन सी जादू की झप्पी दे दी यार, वो तो फर्स्ट क्लास हो गया बच्चा, पेट दर्द भी बंद, सुबह उठा तो अच्छे फर्स्ट क्लास दस्त हुए, पेट क्लियर हो गया एकदम। ये क्या कारण था, है ना। तो ये चीजें हमें सीखना है और मैं बताने वाला हूं दोस्तों। एक्यूट एब्डोमेन पेन का लेवल बहुत डेंजरस होता है, कई कारण होते हैं। अब वो पीडियाट्रिक के कारण, अब बच्चा बोल सकता तो आप वहां पर आइडेंटिफाई कर सकते हो, बहुत आसानी से कर सकते हो। अब बच्चा तो बोलता नहीं है साहब, है ना। अब बच्चा बोलता नहीं है तो आप कैसे डायग्नोस करोगे कि भाई इसको प्रॉब्लम क्या है, है ना। मैं सिखाऊंगा आपको, है ना। मैं कई डॉक्टर, हमारे यहाँ डॉक्टर राकेश गुप्ता सर है, राकेश पाटीदार जी हैं, डॉक्टर यादव सर हैं, जिनके साथ में मैंने काम किया है पिछले दो साल तक। मैं उनके साथ में जब मैं फुर्सत में होता उनके पास चला जाता था, उनकी बहुत हेल्प करता था। उन्होंने मुझे बहुत बारीकियां सिखाई और मैं इस लेवल पर आपको बताने जाऊंगा तो आपको भी आश्चर्य होगा कि हाँ यार वाकई में ये चीज तो हमें भी पता होना चाहिए, है ना। तो मैं वो चीज आपको देने वाला हूँ पीडियाट्रिशियन। जब पीडियाट्रिक्स पढ़ेंगे तो हम देखेंगे एक बच्चा जब डेवलप हो रहा तो अभी तो हमें कैलोरी वैल्यू ही नहीं मालूम है, है ना। हमें यही नहीं मालूम है कि इसकी बच्चे की हाइट, हेल्थ, वेट क्या है, ये कैसे डेवलप कर रहा है, ये डेवलप नॉर्मल है या नहीं है दोस्तों। ये सारी चीजें पीडियाट्रिक्स के लेवल पर हमें देखना है। दूसरी बात, अगर आप उसके एनवायरनमेंट की बात करेंगे तो दोस्तों आपको बहुत अच्छे तरीके से मालूम है कि कॉन्स्टिट्यूशनली अगर आपको देखना है तो आपको इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के आधार पर देखना पड़ेगा, आपको उस बच्चे के रेगुलेशन ऑफ ग्रोथ के लेवल पर जाना पड़ेगा, आपके उसको न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स को जजमेंट करते आना चाहिए दोस्तों, है ना। आप उसको लंबे समय तक कितना हेल्दी बना सकते हैं, उसमें डेफिशिएंसी क्या है, उस फिजिकल ग्रोथ, उसका डेवलपमेंट, न्यू बॉर्न पीरियड में क्या प्रॉब्लम थी, हेरिडिटरी प्रॉब्लम तो लेकर नहीं आ रहा है, सारी साइकोलॉजिकली आपको वहां पर देखना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है।
दांत निकल रहा है तो उसकी कॉम्प्लिकेशंस आ रही है, दस लग रहा है, अल्टरनेट कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, पेन हो रहा है, फीवर रिकरेंट हो रहा है, अप एंड डाउन हो रहा है, एलर्जीज हो रही, क्या आप कैसे डायग्नोस करोगे, है ना। ये सारी चीज मैं बताने वाला हूं दोस्तों, है ना। क्या डाइटरी इंटेक देना है आपको, है ना। तीन से पांच साल तक आपको पता है कि बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती, है ना। अब इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती, एलर्जीज बहुत कॉमन आपको नजर आ रही है, है ना। बहुत आसानी से एलर्जीज हो जाती है। आज बड़ों को हो रही तो बच्चे तो मिल्क इंटॉलरेंस हुआ, दांत निकल रहे हैं, आप क्या पोटेंसी तय करोगे, क्या मेडिसिन तय करोगे, कैसे करोगे, फीवर आ रहा कैसे करोगे, अभी डेंगू चल रहा है, है ना, डेंगू में कैसे करोगे दोस्तों। अगर चार महीने के बच्चे का प्लेटलेट काउंट कम हो गया तो क्या करोगे आप, है ना। ये सारी चीजें मैं बता रहा हूं और विथ प्रूफ बताऊंगा दोस्तों। सबसे बड़ी, अभी तक मैंने कभी प्रूफ कलेक्ट नहीं किया, है ना। कुछ लोगों ने मुझे बैकग्राउंड में म्यूजिक बजा कर बोला है कि पाटीदार तो ऐसा करता है, मैंने सारे जो है फीडबैक्स कलेक्ट करना शुरू कर दिया और उनको भेजना शुरू कर दिया। आप लोगों को भी कहता हूं, आपको भी कोई बैकग्राउंड म्यूजिक बजाए उसके पहले सारे प्रूफ कलेक्ट करना। हमारा जितना ग्रुप मेंबर्स हैं सारे लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे फीडबैक्स कलेक्ट किए हैं, बधाई आपको, है ना। याद रखना, यहाँ पर एक चिल्ड्रन को हेल्थ को आप कैसे मेटाबॉलिकली डेवलप करेंगे, फिजियोलॉजिकली एनाटॉमिकली डेवलप करेंगे, उसके कॉन्स्टिट्यूशन को कैसे लिम्फेटिक सैंग्वाइन टेम्परामेंट के लेवल पर अप होते हुए देखेंगे। अगर आपने बच्चों का टेम्परामेंट ही समझ लिया, आपको एडल्ट का टेम्परामेंट ऐसे चुटकी बजाते समझ में आएगा और आपको समझ में आएगा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल डिसीज है या नहीं है, हेरिडिटरी डिसीज है या नहीं है, अगर कोई भी डिजनरेटिव डिसीज है या नहीं है, हेरिडिटरी डिसीज है या नहीं है, आप तुरंत वहां पर पकड़ लोगे। क्या इस एनवायरमेंट का उस बच्चे के डेवलपमेंट पे कोई इफेक्ट हो रहा है और उसके कारण अगर कोई वहां पर प्रॉब्लम्स हो रही है, वो आप तुरंत पकड़ लोगे दोस्तों, है ना। वहां पर आपको ये पता लगे कि माँ को दूध नहीं बन रहा, कैसे बढ़ाया जाए, आपको पता है बच्चा दूध इंटॉलरेंस कर रहा है, यानी बच्चा दूध पी रहा है और अबॉर्ट कर रहा, बाहर निकाल रहा है, है ना। क्या हुआ, ऐसा क्यों हुआ, क्या एनर्जी में प्रॉब्लम आ रही है, उसके डाइट के कंटेंट में कोई प्रॉब्लम आ रही है, मिल्क में साल्ट का कंटेंट ज्यादा है या कोई टेस्ट ज्यादा है, या माँ कोई ऐसी मेडिसिन ले रही जिसके कारण वहां पर कड़वापन आ रहा, बच्चा दूध नहीं ले पा रहा, है ना। वहां पर आपको उसको कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन फैट क्या देना है, है ना, कितनी कैलोरीज वहां माँ ले जिससे बच्चों को डेवलपमेंट हो, ये सारी चीजें मैं बताने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। ये पीडियाट्रिक्स के लेवल पर आपको बहुत डिटेल यहां पर देने वाला हूं दोस्तों। दूसरी बात, जब यहां पर सारी डिसीज डेवलप होगी तो डिसीज बच्चों में डायग्नोस्टिक का क्राइटेरिया इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के हिसाब से क्या है, मैं ये बताने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। तो ये पीडियाट्रिक्स का लेवल मैंने बताया। दूसरी बात, जब सर्जरी की बात आती है तो बहुत सारे लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में सर्जरी की क्या जरूरत है, है ना। मैं उन्हीं लोगों से केवल कुछ चीजें करना चाहता हूं, है ना, केवल कुछ चीजें। अगर किसी को शॉक हुआ तो आप क्या करोगे, बता दीजिए मुझे। अगर किसी को शॉक हुआ तो आप क्या करोगे, किसी को गैंग्रीन हुआ तो आप क्या करोगे। अगर कोई आपके पास ऐसा केस आया चैलेंजिंग केसेस की बात कर रहा हूं मैं। अगर किसी को ऐसा केस आया जो क्रश हो गया, क्रश सिंड्रोम लेकर आया, क्या करोगे? बॉयल्स, एब्सेस, कार्बंकल, ये सब सर्जरी का सब्जेक्ट है। अगर किसी को सिस्ट आया, क्या करोगे, है ना? आप में से कई डॉक्टर्स लीजेंडरी डॉक्टर्स हैं जो सिस्ट को सब मामूली बात समझते हैं। ओवरियन सिस्ट, आपके हाइडेटिफॉर्म सिस्ट, आपके एपिडर्माइड सिस्ट, आपके बर्थोलिन सिस्ट, है ना, आपकी गैंग्लियोनिक सिस्ट, आपकी सीबीसी सिस्ट, कितनी प्रकार के सिस्ट मायने नहीं रखता इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के लिए, क्योंकि इलेक्ट्रोहोम्योपैथ को केवल मेडिसिन सेलेक्ट करने की जरूरत है, ये सारी सिस्ट रिमूव हो जाएगी, है ना। क्यों हो रही? Basal cell carcinoma, keloid, tetanus, skin grafting, क्या इलेक्ट्रोहोम्योपैथ से ग्राफ्टिंग की जा सकती है? अगर पूछना है तो छत्तीसगढ़ में जो हमारे डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, doctor Soni sir, doctor Vishwakarma sir, Jitendra Vishwakarma, Ravi Vishwakarma, इन लोगों से पूछ लीजिए, डॉक्टर देवांगन सर, डॉक्टर हमारे जेठानी सर, है ना, हमारे साहू मैम, आप इन लोगों से पूछ लीजिए, वो बोल देंगे सर ग्राफ्टिंग की जरूरत ही क्या है, हमारा पर्टिकुलर हमने ये एक्सटर्नल लगाया, बिना किसी दाग धब्बे के, बिना किसी स्पॉट के वो एरिया पूरा रीजनरेट हो गया, तो हमें दाग के क्या जरूरत है, हम तो रिपेयर करा ही नहीं रहे, रिपेयर कराएंगे तो स्पॉट बनेगा, है ना। तो सर्जरी की जरूरत क्यों नहीं है? है बिल्कुल, ऑफकोर्स, है ना। हम लोग पढ़ते नहीं है बस। ये रेनॉड सिंड्रोम क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ, रेनॉड सिंड्रोम का एक भी केस मत छोड़िएगा दोस्तों, अगर आप में दम है, मैं आपको बता रहा हूँ। बर्गर डिसीज जो होती है, आप एक भी केस नहीं छोड़िएगा, आप ठीक कर जाएंगे। आप बताइए वेरिकोसिस कितने लोगों ने ठीक किया, वेरिकोसील, हाइड्रोसील कितने लोगों ने, फटाफट ठीक करते हो, है ना। अगर कोई बोन फ्रैक्चर हो रहा, कोई डिसलोकेशन हो रहा, आप छोड़ रहे हैं क्या केस, है ना? छोड़ना नहीं, ये सर्जरिकल केस है, लेकिन मेरा मानना है avascular necrosis, fracture of neck of femur, osteomyelitis, है ना, Pott's disease, congenital dislocation of hip joint, ठीक होता है दोस्तों, इलेक्ट्रोहोम्योपैथ से होता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, है ना। आगे हम पढ़ेंगे पूरी बॉडी का एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर, जो हमारा एनाटॉमिकली पॉइंट्स है, हेड इंजुरी, है ना, याद रखना, ओस्टियोक्लास्टोमा, है ना, इप्यूलिस, ओडोंटल या डेंटल एब्सिस, रेन्यूला, है ना, carcinoma of tongue, dental caries, gingivitis, goitre, breast carcinoma, है ना। क्यों डिले ब्रेस्ट कार्सिनोमा क्यों डिले ठीक होता है, धीरे से क्यों ठीक होता है? Because of adipose tissue. लेकिन सर्जिकल लेवल पर आप अगर यहां पर अप्रोच लगाएंगे तो क्या वो ठीक हो सकता है? कितना फास्ट होगा, है ना। ये सारी चीज, हर्निया हुआ, हर्निया हुआ तो वो ठीक होगा या नहीं होगा? दोस्तों दोनों पक्ष है, बहुत सारे केसेस में ठीक नहीं होता, आपकी कमी नहीं है, याद रखना, आपकी कमी नहीं है, that is surgical point of.
पेरिटोनाइटिस हुआ, कितने लोग जानते हैं पेरिटोनाइटिस को? हंड्रेड परसेंट ठीक होता है ये इससे दोस्तों, है ना। हमारे जगजीत सर, हरजीत सर ने ठीक किया है, है ना। फिमोसिस कितने लोगों ने ठीक किया है? हंड्रेड परसेंट ठीक होता है दोस्तों इलेक्ट्रोहोम्योपैथ से, है ना। एनोरेक्टल एब्सेस कई केसेस हमने ठीक किए है, है ना। बेनाइन प्रोस्टेट हाइपर, ये सब सर्जिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे जिसमें सर्जरी की जरूरत होती है। क्या इलेक्ट्रोहोम्योपैथ इस सर्जिकल पॉइंट्स को चैलेंज करके ठीक कर पा रहा है? अगर कर पा रहा है तो अपने आप से पूछिएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट आप बोलोगे yes we can do it, हम कर सकते हैं, है ना। हमारा पूरा ये फैमिली बोलना चाहिए कि हम कर सकते हैं, है ना। वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं दोस्तों सर्जिकल लेवल पर, ठीक है। तीसरा, स्पेशल सेंसेस की बात करें, आई, नोज, थ्रोट, ईयर, है ना, इनकी जितनी भी डिसीजेस होती है, है ना, हम फिजियोलॉजिकल बैकग्राउंड पे इसीलिए हम बात करते हैं कि हम इनकी जितनी भी डिसीज होती है सबको साइमल्टेनियसली इन्वॉल्व करते हैं। अगर हम यहां पर बात करें, नोज से शुरू हुए, कोल्ड, कोराइजा, है ना, आगे जाएंगे हम nasal polyp, acute suppurative otitis media, chronic suppurative otitis media, है ना, ओडेंटेल्जिया, ओटेल्जिया, ईयरेक, डिफनेस, ये सारी चीजें हम लोगों की है दोस्तों। ओरल पॉलिप, नेजल पॉलिप, है ना, टीनिटस, गिडीनेस, वर्टिगो, ये पूरी हेड इंजुरी याद रखना दोस्तों, पूरी हेड इंजुरी एज यूजुअल आपकी सर्जरी के लेवल पर और साथ में पर्टिकुलर आपका जो फिजियोलॉजिकल एनाटॉमिकल बैकग्राउंड के आधार पर जो हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ मटेरिया मेडिका और प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन में उनको पढ़ेंगे। अर्थात मेरे कहने का मतलब है यहां पर सबसे पहले आइस, है ना, आपकी नोज, आपके ईयर, इनका पूरा फिजियोलॉजिकल प्रोसेस, ये काम कैसे करते हैं, क्या-क्या चीज कोऑर्डिनेटेड होती है, किससे इसका लिंक है, and then related all diseases यहां पर आपको मैं बताने वाला हूं दोस्तों। और कोशिश कर रहा हूं इस बार इनकी पूरी पीडीएफ आपको मिले, ठीक है, कोशिश, क्योंकि मुझे कंप्यूटर चलाना आता नहीं। अभी मेरे बालक ने, आपने देखा होगा कि ये लैपटॉप में मेरे बालक ने सेट करके जूम मीटिंग सेट किया है, है ना। तो ये सारी चीजें दोस्तों, मैं बहुत अनभिज्ञ हूँ, मुझे इतना ज्यादा लैपटॉप चलाते नहीं आता, केवल चालू बंद करना, किसी को ऐड करना, ये बस इतना आता है, इसके अलावा कुछ नहीं आता, ठीक है। मीनियर डिसीज आजकल सबसे कॉमन आपको देखने को मिल रही है, आप में से कई लोग ठीक कर चुके हैं। बेल्स पाल्सी, है ना, डिवेटल नेजल सेप्टम, ये सब मैं बताने वाला हूँ। राइनाइटिस, साइनोसाइटिस, है ना, फेरिंजाइटिस, एपिस्टेक्सिस, है ना, ये जितनी भी चीजें ओरल से रिलेटेड, पर्टिकुलर टॉन्सिलाइटिस, फेरिंजाइटिस, है ना, आपका गोइटर हुआ, ये जितना भी रेस्पिरेटरी लेवल पर नजर आएगा, because respiratory system भी हमारा है साथ, है ना। तो यहाँ पर आपको स्पेशल सेंसेस में डेंटल कैरीज से लगाकर डेंटल एब्सेस तक पूरा मैं बताने वाला हूँ, और साथ में ल्यूकोप्लेकिया जो कैंसर में कन्वर्ट हो रहा है दोस्तों, वहाँ पर भी मैं ये बताने वाला हूँ, ठीक है। ये सारी चीजें यहाँ पर मैं आपको सेविंग करके देने वाला हूँ कि ये कैसे काम करेगा, ठीक है। जब आप रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करोगे, upper respiratory lower respiratory tract में डिवाइड करोगे, तो कौन कौन सा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है, कौन कौन सा लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन है, क्या वाकई में ये प्राइमरी पैसी में आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक की डिसीज है या अदर देन। आजकल मालूम है आपको मल्टीपल डिसऑर्डर लेकर आ रहा है, है ना, एलर्जीज के लेवल पर आ रहा है, एलर्जीज के लेवल पर मास्टर बन गए दोस्त, है ना। मैं स्मेल थेरेपी आपको देने वाला हूँ। अम्बिलिकल ऑयल थेरेपी में मैं 40 अम्बिलिकल ऑयल थेरेपी का लेवल पर काम कर रहा हूँ, जिसमें मैं हेडसअप कहूँगा डॉक्टर राकेश संतनानी सर को और डॉक्टर यशवंत बैरासे सर को, भोपाल से दोनों, इटारसी और भोपाल। इन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, बहुत सारे गजब। Yash Bairase sir smell specialist है दोस्तों, हमने जो स्मेल थेरेपी दी थी उसके स्मेल स्पेशलिस्ट हैं, और मैक्सिमम प्रोटोकॉल आपने ग्रुप में भी देखा है, आपने उनके फॉलोअप भी किए हैं, उन्होंने मैक्सिमम प्रोटोकॉल के बिहाफ पर रिजल्ट लेकर दिखाया आपको दोस्तों। वो हम सब यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। अगली बात, जब हम यहाँ पर कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम पे जाएँगे तो आपको पता लगेगा कि हमारा जो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का सिद्धांत है कितना इंपैक्ट कर रहा है, कितना जंप कर रहा है कि हाँ यार, अगर कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम हम पढ़ लिए तो हमने 80% बॉडी के जो फंक्शंस हैं उनको प्रोवाइड करना सीख लिया, क्योंकि हमें मालूम है 80% जो ब्लड सर्कुलेशन होता है ब्लड से 20% लिम्फेटिक चैनल से होता है। तो अगर हमने कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में कमांड कर ली तो आप मान के चलिए मैक्सिमम लोगों को आप रिकवरी करके लेकर आ जाएँगे, ठीक है। इस महीने मैंने करीब करीब जो हमारा हार्ट ब्लॉकेज के केस है, मेरे पास 29 केसेस के फीडबैक्स हैं मेरे पर्सनल, जिनकी एंजियोग्राफी पॉजिटिव थी, उनकी एंजियोग्राफी नेगेटिव हो गई है दोस्तों। दो दो तीन तीन महीने के लेवल पर हम लोगों ने उनका जो एंजियोग्राफी का लेवल था, जितने ब्लॉकेजेस थे सब रिकरेंटली वहाँ पर ब्लॉक मुक्त कर दिए दोस्तों। आप में से मैक्सिमम लोगों को पता है कि हम कैसे हार्ट ब्लॉक को ठीक करते हैं। हमें खास तौर से बॉडी के लेवल पर, बॉडी से हार्ट की तरफ और हार्ट से बॉडी की तरफ काम करने वाली मेडिसिन, आपको ये तो सबको मालूम है कि A three, A one, A two क्या काम करता है। आपको मालूम है कि हार्ट से बॉडी में भेजना है, वो चैनल अगर प्रभावित होता है ए वन देना है। आपको बॉडी से अगर हार्ट की तरफ चैनल प्रभावित होता है आपके तो ए टू देना है। आपको मालूम है कि दोनों प्रभावित है या हार्ट प्रभावित है, ब्लड प्रभावित है, ए थ्री देना। ये आपको सब पता है ना, लेकिन आपको ये नहीं पता, और अगर पता है तो बहुत अच्छा है। आपको ये देखना है कि इनके स्ट्रक्चर्स का अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है और वो कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम पर आ रहा है तो हम उसे कैसे ठीक करेंगे।
है ना। वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे और ओपनली ये सारी चीजें मैं आप लोगों को वहां पर सिखाने जा रहा हूं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि जब ये सिस्टम खुलेगा तो आपको समझ में आएगा more than 30 disease of cardiovascular system and more than 30 disease of respiratory system जो स्पेशली होती है और जो प्रूवन है बाय our basis, हमारे जो बेसिक प्रोडक्ट्स हैं जो हम लोगों ने बेस बना रखे हैं उन बेसिस के प्रूवन मैं आपको देने वाला हूं विथ पीडीएफ विथ प्रूवन, ठीक है। दूसरा, स्पेशल सेंसेस के लिए भी मैंने स्पेशल, अ, बेसिस बनाए हैं और वो स्पेशल बेसिस पे मैं काम कर रहा हूं, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर होती है पीडियाट्रिक और सर्जरी के डिसीजेस, है ना। अगर विटामिन डेफिशिएंसी है, मिनरल डेफिशिएंसी है, आप कैसे डायग्नोस करोगे, है ना। अगर वहां पर किसी भी प्रकार का, अगर मान लो किसी ने वैक्सीनेशन लिया है, है ना, बच्चे का वैक्सीनेशन हो गया, तो उस वैक्सीनेशन में उसको कोई साइड इफेक्ट हुआ, आप उसको कैसे दूर करोगे, ये से कैसे दूर करोगे, है ना। यहाँ पर आपको जितने भी डोज डाइल्यूशन जो यहाँ पर आपको नजर आता है उसको कैसे ठीक करोगे, आपको यहाँ पर स्पेशल डायग्नोसिस करना मैं बताऊंगा दोस्तों, जो मैंने पीडियाट्रिक के साथ में रह के सीखे हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये पार्ट 4 जो है, ये आप लोग जिन्होंने फर्स्ट सेकंड थर्ड किया है और जो पार्ट 4 कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत अलग सब्जेक्ट लेकर आ रहा हूं, अलग तरीके से बताने वाला हूं दोस्तों, और प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ बताने वाला हूं। और ये प्रैक्टिकल अप्रोच का सबसे बड़ा बुक जो है हमारे दिसंबर सेमिनार में जो देहरादून में होने वाला है 3 4 5 तारीख को, उस दिसंबर में सबसे पहले इस 15 नवंबर या 20 नवंबर को आप लोगों को वो किताब इशू कर दूंगा दोस्तों। वो अमेज़न पे वो किताब जो मेरा सपना था वो मैं डाल दूंगा और वहां पर उसका इनॉग्रेशन कराऊंगा दोस्तों देहरादून सेमिनार में, ठीक है। तो मैं उसके लिए दिव्या मैम को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि मैं वो चीज यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आज इस पार्ट में आप लोगों को बता रहा हूँ, अगर आप लोगों को किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हो, मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। क्योंकि 10 मिनट में हमारी जो है ये,
जी प्रणाम सर।
हाँ जी दास सर
हाँ सर, पूछ रहा था सर, जैसे ये जैसे कि ये नाइट क्लास में ओ, चौथा क्लास चल रहा है, लास्ट क्लास, तो ये मॉर्निंग क्लास में भी चलेगा सर ये वाला?
सही है। हाँ ये तो सभी में चलेगा सर, कंटिन्यू है, है ना, सभी में चलेगा ये।
जी जी। हाँ, मॉर्निंग मॉर्निंग क्लास में भी चौथा क्लास में ये आएगा ना सर?
जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, आप लोग अपने, अपने आप को अनम्यूट कर सकते हो, जो भी अगर क्वेश्चन करना चाहता है मैंने ओपन कर दिया है, आप लोग जो भी पूछना चाहते हो पूछ सकते हो, अनम्यूट कर सकते हो आप लोग।
सर नम- सर नमस्कार, बात पूछो।
प्रणाम सर।
जी
प्रणाम सर।
हाँ जी नमस्ते।
अ, सर मैं मंसूर लिल्लारे।
जी सर, ले रहे सर, कैसे हैं?
अ, सर बढ़िया सर, बहुत दिन के बाद मुलाकात हुई। अ, क्लास ज्वाइन करना है सर मुझे।
जी। तो आप डायरेक्ट जाइए ऐप पे ज्वाइन कर लीजिए सर,
जी सर।
है ना जी।
ये अ, मतलब ये नाइट वाला चालू होगा ना, चौथा वाला?
हाँ ये चौथा वाला चालू है सर। ये बहुत अलग है, जो अभी तक शायद आप लोगों ने, जो आपने पहला भी क्लासेस किए हैं उससे बहुत डिफरेंट है सर।
जी सर। हाँ सर।
बहुत डिफरेंट है, आपको दिखेगा ये।
जी।
ठीक है।
जी सर।
जी।
ठीक ठीक सर।
जी।
प्रणाम सर।
सर सर नमस्कार।
जी जी नमस्ते सर।
प्रणाम प्रणाम सर।
हाँ,
जी नमस्ते जी।
हाँ, डॉक्टर कला बोल रहा हूँ सर, राजस्थान से।
जी। जी काला सर।
जी सर, प्रणाम सर। मैं यूँ कह रहा हूँ सर, जैसे मेरा फर्स्ट सेमेस्टर चलता, मैं ज्वाइन कर सकता हूँ इनको?
हाँ कर सकते हो ना सर, ज्वाइन तो कुछ भी कर सकते हो आप, लेकिन आप जैसे फर्स्ट क्लास के हो तो आपको मिलेगा आगे फोर्थ सेम में। अगर आपको अर्ली पीरियड पे सीखना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो।
जी। जी जी।
सर मेरा भी यही क्वेश्चन था कि जैसे हमारा फर्स्ट सेम चल रहा है और अब फोर्थ सेम है।
हाँ।
सर भारत भूषण बोल रहा हूँ सर सर।
हाँ बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो सर, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, है ना।
तो ठीक है सर, थैंक यू, ज्वाइन करते हैं सर।
जी। जी।
Thank you.
Ji.
Good evening sir.
Good इवनिंग जी, गुड इवनिंग।
नमस्ते सर।
सर शाहजहाँ बोल रहे हैं हम पाकुड़ से।
हाँ सर, शाहजहाँ सर जी बोलिए।
हाँ सर, बोल रहे थे उस दिन जो सर गूगल फॉर्म भरे ना, उसमें हमसे थोड़ा गलती हो गया, माने हम तीन तारीख डाल दिए अराइवल टाइम, वहाँ दो तारीख को हम पहुँच जाएँगे।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप देहरादून ग्रुप में जाके वो मैसेज कर दीजिएगा, वो बता देंगे आपको, ठीक है।
जी sir, ji sir, thank you sir.
जी नमस्ते।
नमस नमस्ते सर। नमस्ते सर, मैं तो आफ्टरनून क्लास में भी था, मॉर्निंग में भी था, मॉर्निंग में है, नाइट में भी हूँ।
जी।
तो पेडियाट्रिक आपने जो <clears throat> शामिल किया है बहुत अच्छा किया है सर।
जी।
मेरे मेरे पास पेशेंट पचास से ज्यादा है पर रोज पेडियाट्रिक।
बहुत बढ़िया सर, शानदार आपको।
वो बहुत बहुत अच्छा।
जी मजा आएगा सर, आप नाराज नहीं होंगे आप।
जी सर। हाँ बहुत मजा आएगा, मैं तो सोचा था कब पेडियाट्रिक सर लेंगे, कब कब लेंगे।
जी बिल्कुल। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको उसका ऐसे ऐसी चीजें बताऊँगा सर जो शायद बहुत कम लोगों को पता है, क्योंकि पीडियाट्रिशियन कभी नहीं बताते ये चीजें। ठीक है।
जी जी सर, जी सर, बहुत अच्छा है।
जी। जी। Thank you.
Ji sir.
जी।
हाँ Thank you.
हाँ, सर।
जी।
नमस्कार सर।
जी नमस्ते सर।
मैं श्रीनिवास विशाखापट्टनम से।
जी जी श्रीनिवास राव सर जी।
हाँ सर, ये जो अभी ये पाँच- सात तारीख से स्टार्ट होगी सर ना ये क्लासेस जो है?
हाँ जी, सात दिसंबर से शुरू होगा सर, या सॉरी सात नवंबर से।
ओके, सात नवंबर से, okay sir.
सात नवंबर। Ji. Ji.
Okay sir.
Ji.
Okay sir, thank you.
Ji.
सर नमस्ते।
नमस्ते सर। जी विमल कुशवाहा सर।
सर जी ये- जी सर ये कह रहा है सर तीसरा सेमेस्टर तो इस सब में चल नहीं रहा होगा अब।
जी।
तीसरा सर तीसरा जो सेमेस्टर तीसरा तीसरा चल रहा है कहीं आफ्टरनून वगैरह में?
तीरथ। हाँ सर, तीसरा तीसरा सेमेस्टर कंप्लीट हो चुका है आज आ, कम से कम पंद्रह दिन हो चुके हैं, ठीक है।
जी
फोर्थ सेम शुरू होने वाला है सात तारीख से, सात नवंबर से।
जी। वो तो सर कर लेंगे फोर्थ वाला में लेंगे बट मेरा कहने का था सर थर्ड में हो जाता कुछ है ही नहीं हो रहा।
ठीक है। जी।
Thank you sir.
जी। और किसी को क्वेश्चन नहीं है तो अपन इन करते हैं। ठीक है दोस्तों, हम लोग यहीं समाप्त करते हैं इसको, क्लास को।
ये सेकंड सेम कब होगा sir?
Second sem sir part one का जो है वो सेकेंड सेम शुरू होगा दिसंबर में। अभी क्लास मेडिसिन चल रही है, मेडिसिन जब कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में हम लोग उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना।
दिसंबर आफ्टर देहरादून सेमिनार।
हाँ जी, दिसंबर के पहले पहले हम पास पार्ट वन को कंप्लीट करेंगे और सेमिनार के तुरंत बाद सेकंड सेम शुरू हो जाएगा, जिसमें सेल, टिश्यू, ब्लड, लिम्फ जितने भी हमारे सिस्टम एडवांस क्लासेस में है वो शामिल करके उनकी तमाम डिसीजेस को वहां पर शामिल किया जाएगा विद पीडीएफ।
तो इसमें तो आवाज क्लियर आ रही है मेरी।
जी।
Hello.
इसमें तो आवाज क्लियर आ रही है, वैसे क्लास में नहीं आती है हमारी आवाज क्लियर।
सर पता नहीं आपके इधर से कटता क्यों है, आप जब बात करते हो तो ये जूम में आ रहा है तो इसका सारा क्लासिकल क्लियर आ रहा है,
हाँ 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 हाँ।
Hello doctor.
जी सर।
है ना।
सर एक कुछ पूछ सकते हैं क्वेश्चन?
हाँ जी बोलिए।
एक पेशेंट से संबंधित है। एक पेशेंट है बहत्तर साल का, वो बैठता है तो दाईं तरफ जो है अपने आप ही लगता है गिर जाएगा, गिर जाता है बैठे बैठे सोफे पे।
हम्म, हाँ ठीक है।
सोफे पे बैठे बैठे गिर जाता है। वो डायबिटिक है और अ, कई प्रॉब्लम है उसको। तो ये दाएँ तरफ ही क्यों गिरता है?
सर उसका कंट्रोल सिस्टम पूछिए, लेफ्ट साइड में उसको कोई इंजुरी है क्या, है ना।
अच्छा सर।
आप उसको पूछिएगा लेफ्ट साइड देखिए, लेफ्ट साइड का ब्रेन राइट साइड कवर करता है, राइट साइड का ब्रेन लेफ्ट साइड का कवर करता है, ठीक है।
अच्छा।
आप पूरा असेसमेंट करिए, आपको पूरा क्लियर मिल जाएगा कि प्रॉब्लम का है, है ना। अगर राइट साइड
Hello doctor
ओके ठीक।
में जा रहा है ना तो आप एक राइट साइड में जा रहा है ना कोई दिक्कत नहीं, आप एस वन का वन थाउजेंड उसको देकर देखिए और डब्ल्यू का स्मेल कराइए सिंथेसिस सेकंड में डालकर, ठीक है।
Patidar. Hello, hello doctor.
अच्छा अच्छा।
अब ये करके बताइएगा आप, ठीक है।
ठीक।
Hello, hello doctor Patidar.
Ji.
Uh, this is Dr. Balwinder Badan from Canada.
ji. Ji.
Uh, just a question. So I just joined my friend Sh- uh, Sham Surani asked me to join this class. I'm pretty interested in this.
जी।
तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये आप uh, I'm a naturopathic doctor here. I was a medical doctor from India.
ji. Ji.
So तो मैं ये ये जानना चाहता हूँ कि uh, हम आप इलेक्ट्रो एक्यूपंक्चर यूज करेंगे, neuro acupuncture stuff and all that, जो डिजीज को ट्रीट करने?
सर मैं बेसिकली होम्योपैथ में एमडी हूँ और साथ में इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में भी हूँ।
अच्छा जी।
मैं एक्यूपंचर एक्यूप्रेशर नहीं जानता हूँ।
जी।
मैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथ को as a physiology anatomy pathology के लेवल पर जोड़कर प्रैक्टिस करता हूँ और मुझे उसके बहुत बेटर परिणाम आते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे कई एक्यूपंचर एक्यूप्रेशरिस्ट हैं जो निडल या जो एक्यूप्रेशर थेरेपी करते हैं वो इसका सपोर्ट लेकर बहुत अच्छा रिजल्ट ले रहे हैं। ठीक है, आप देख सकते हो, पूछ सकते हो, इसमें से कई लोग उसका यूज कर रहे हैं साथ में।
So that
ठीक है,
Okay, since so since I don't have a basic knowledge of electrohomeopathy, can I use this system to my practice? I'm using acupuncture in my practice.
बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं सर। हमारा तो ऐप है, ऐप में सारा चीज हम लोग एबीसीडी से सिखाते हैं।
Okay.
Part one, part two, part three, part four, five, इस प्रकार से चार हमारे सेम होता है।
Okay.
पार्ट वन अभी कंटिन्यू आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हो, उसमें आपको बहुत कुछ दिख जाएगा। आप उसके कुछ डेमो क्लासेस हमने दी हुई है यूट्यूब पे, आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है
Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you.
जी।
आ, आ, डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्ते।
मैं मैं डॉक्टर राजगोपाल।
जी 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 सर।
जी हाँ, अभी जो डॉक्टर साहब ने क्वेश्चन किया था एक्यूथेरेपी, एक्यूपंक्चर और इलेक्ट्रोहोम्योपैथिक, इसका जो है ना कंबाइंड यूज जो है मैं अभी प्रैक्टिस में कर रहा हूँ एंड ऑलमोस्ट ऑल मैंने कंबाइंड स्टडी इसका पीएचडी भी किया हूँ।
जी जी, बहुत बढ़िया।
बहुत वंडरफुल रिजल्ट इलेक्ट्रोहोम्योपैथी और एक्यूपंक्चर के साथ ले सकते हैं।
जी
और डॉक्टर साहब को भी ये शायद अ, जो जो अभी बात किए हैं जो कनाडा में हैं, उनके लिए भी ये जो स्टडी करना है इलेक्ट्रोहोम्योपैथी बहुत अच्छा रहेगा उसको।
जी जी, वो तो बेसिक साइंस है सर। आते आते समय में राजगोपाल सर, मैं मैंने आपको कहा भी था,
जी
Thank you sir.
आप मेरी बात याद कीजिएगा, आते समय में आप जैसे और हमारे जैसे डॉक्टरों को ढूंढेगी गवर्नमेंट। आपको मैं लिख के दे दूं ये बात को, मेरी बात को याद रखिएगा राजगोपाल सर, क्योंकि मुझे जो सुनने में आया है ना, मेरी होम्योपैथ एसोसिएशन जो दिल्ली में बैठी हुई है ना, मुझे सब मुझे ठांट मारती है कि तू होम्योपैथ हो गया इलेक्ट्रोहोम्योपैथ को ट्रेन कर रहा है, अभी रुक जा, है ना।
जी जी सर, जी सर। जी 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 हम्म
और मुझे उनसे ही सुनने को मिलता है कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के लिए क्या हो रहा है आगे।
हम्म
और बहुत जल्दी मुझे खुशी है, बोलते हुए खुशी हो रही है कि बहुत जल्दी गुड न्यूज मिलने वाली है हम सभी को।
सही। हम्म।
सर एक बात,
मैं आपको मेरा पीएचडी का, हाँ जी सर, मेरा
जी
आप बोलिए, आप बोलिए।
पीएचडी का थीसिस आपको देना चाहता हूँ एक बार।
जी बिल्कुल सर, मोस्ट, मैं तो आपको इनवाइट करता हूँ सर, आइए आप एक बार मेरे यहाँ घूमने आइए।
हाँ, बेंगलोर बेंगलोर का सेमिनार कब है सर?
जी जी।